बजाज और ट्राइम्प की अपकमिंग रेट्रो स्क्रेंबलर टाइप की बाइक एक बार फिर से टेस्टिंग के टाइम पे स्पोर्ट हो गई है और अब की बारी स्पाइक के अंदर कुछ नए फीचर्स भी हैं लेकिन यह बाइक इंडियन डूलर मार्केट में कब तक आएगी क्या इस बाइक का प्राइज होगा कैसे बाइक के अंदर फीचर्स देखने को मिलेंगे कैसा बाइक के अंदर एंजिन होगा जिसके लुक्स काफी अतक ट्राइम की बोनेविल सीरिस से ही इंस्पाइड होंगे बाइक के अंदर ओल एलेडी लाइट्स का सेटप देखने को मिलेगा क्योंकि बाइक के अंदर राउंड शेप्ड काफी मिनिमलिस्टिक टाइप के एलेडी इंडिकेटर्स है अरियर में एलेडी टेल लाइट है फ्रंट में राउंड शेप्ड रेट्रो स्टाइल एलेडी हेड लाइट है और बाइक के अंदर या तो एक सर्कुलर शेप्ड फुली डिजिटर इंस्टुमेंट कोंसोल होगा या फिर एक TFT डिस्पले वाला रेक्टेंगुलर शेप का इंस्टुमेंट कोंसोल होगा लेकिन अभी जो इस पाइक की पिक्चर्स लीक हुई है उस पाइक के अंदर काफी सारी टूरिंग असैसरीज भी है बजया जो ट्राइम जो रेट्रो स्टाइल स्क्रेमलर टाइप की बाइक को लेके आ रहे है उसके अंदर काफी सारी टूरिंग सैसरीज का ओप्शन देहने को मिलेगा और अभी जो बाइक टेस्टिंग के टाइम पे स्पोर्ट हुई है लेकिन पहले जब यह bike sport हुई थी तब ही spike के अंदर alloy wheels थे सो bike के अंदर में spoke wheels और alloy wheels दोनों option देहने को मिल सकते हैं और अभी जो spike की pictures leak हुई है उसमें bike के अंदर saddle bag भी है, top box भी है bike के अंदर knuckle guards भी है और alloy wheels के जगे पे spoke wheels है और वैसा ही bike के अंदर exhaust system है जैसा पहली spike के अंदर sport हुआ था यानि कि bike के अंदर double barrel type का exhaust system आएगा और engine के बारे में बात करें तो bike के अंदर most probably 350cc का 4 stroke single cylinder liquid cooled DOHC engine होगा जिसकी power होगी 35 PS के आसपास और torque output होगी 30 Nm के आसपास bike के अंदर 6 speed gearbox देखने को मिलेगा सो इसमें तो कोई भी doubt नहीं है कि bike की performance काफी अच्छी होने वाली है क्योंकि bike के अंदर liquid cooled DOHC engine आएगा जिसके अंदर 6 speed gearbox होगा सो technologically advanced engine होने की बज़े से bike की performance काफी अच्छी रहेगी और bike के अंदर retro design और style होगा काफी अच्छे advanced features होगे Bonneville series से inspired bike के looks है bike में 19 inch का front wheel होगा और 17 inch का rear wheel होगा लेकिन ये बिल्कुल confirm है कि bike के अंदर काफी अच्छे super wide tires आएगे क्योंकि जो bike testing के time पे sport हुई है उसके अंदर काफी अच्छे wider tires है और bike का riding posture भी काफी comfortable है slightly rear set bike के अंदर foot packs है bike के अंदर teardrop shape का muscular fuel tank होगा और bike की सबसी बड़ी USP रहेगी upside down front folks क्योंकि bike के जितने भी variants होगे सभी के अंदर upside down front folks देखने को मिलेगे और rear में preload adjustable monoshock suspension देखने को मिलेगा और braking system के बारे में बात करें तो bike में front में भी disc brake होगी rear में भी disc brake होगी जिसके साथ में standard dual channel EBS भी देखने को मिलेगा सो बजा जो ट्राइम की upcoming retro scrambler type की bike जो अभी testing के time पे sport हुई है उस bike में low wheels के जगे पे spoke wheels देखे गए है और bike के अंदर काफी accessories भी देखी गई है जो touring accessories है और साथी bike के अंदर knuckle guards भी है अब finally बात करते हैं कि बाइक इंडियन डूलर मार्केट में कब तक आएगी और क्या इस bike का price रहेगा तो ये bike इंडियन डूलर मार्केट में January से April की बीच में आएगी जिसका action room price 2,30,000 के आसपास रहेगा और ये bike इंडियन डूलर मार्केट में Roll and Field की bikes और ESD की scrambler के साथ compete करेगी और ट्राइम की तरप से ये bike इंडियन डूलर मार्केट में सबसे cheapest option होने वाली है जो बजाज और ट्राइम की partnership के साथ में launch होगी तो बजाज और ट्राइम की upcoming retro scrambler type की bike से आपकी क्या expectations हैं अगर आप इस bike का wait कर रहे हो तो comment box में जरू बताना तो इस वीडियो में इतना ही I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर कुछ भी इस वीडियो में आपको अच्छा लगा हो तो like जरू कर देना चैनल को subscribe नहीं कर रखा है तो subscribe कर सकते हो मिलते हैं अगली वीडियो में till then ride safe, drive safe